पिछले पार्ट में आप यहाँ तक देख ही लिए थे, डेटाबेस में हम डेटा इंसर्ट कर ही रहे थे, डन का मैसेज यहाँ पे आ गया था और हम डेटाबेस में भी चेक कर लिए थे ये, ठीक है। लेकिन ज़रा आप दिमाग लगाइए और दिमाग लगा के बताइए, ठीक है। यहाँ पे नाम हम थोड़ा सा बदलते हैं, ठीक है, मोबाइल नंबर को भी बदलते हैं और ज़रा दिमाग लगा के आप बताइए कि सेव बटन पे क्लिक करते हैं और यहाँ थोड़ी देर में डन का मैसेज एक बार और आ गया और यहाँ यूज़र को पतो नहीं चला, ये अच्छा बात है नहीं ना? तब इसके लिए हम क्या करेंगे, मैं मैसेज क्या करना चाहिए, ऐसा काम करूँ क्या मैं किसी बटन में पे जो है मैसेज सेव सक्सेस का मैसेज दे दूँ, इस बटन में पे मैं दे देता हूँ सेव सक्सेस का मैसेज, ठीक है, नहीं ठीक रहेगा, दे देते हैं, देखते हैं कहाँ पे ठीक रहेगा, ठीक है। मिल जाओ भाई, किधर हो, फुटर लेबल ये ले लिए, सेव SUCC success, ठीक है, हम यहाँ पे लिख दिए सेव सक्सेस। अब रिलोड करेंगे हम, इस पे आएंगे तो यहाँ पे सेव सक्सेस का आ रहा है मैसेज। इसको थोड़ा मैं कलर करता हूँ, ठीक है, तो क्लास टेक्स्ट MEMSG, यहाँ पे मैं MSG जो है मैसेज लगाऊंगा, ठीक है, क्लास, और फिर बाकी इसमें क्लास क्या दूंगा, TXT hyphen SU success, ठीक है। तो क्या होगा आप भी देखिए, सेव सक्सेस का यहाँ पे मैसेज आ गया सक्सेस का, ठीक है। और सक्सेस हुआ तब तो सक्सेस आएगा, लेकिन अगर फेल्ड हुआ तो क्या आना चाहिए, डेंजर, डेंजर आएगा तब मजा आएगा, ठीक है।
इस डेंजर आना चाहिए तो रेड हो जाए, फेल्ड हो गए तो रेड हो जाए, ये मैं चाहता हूँ। सबसे पहले तो हम एकरा हटाएंगे, बॉर्डर मेरे को मज़ा नहीं आ रहा है देख के। तो इसके लिए मैं क्या करूँगा, आप भी देखिए हम क्या करते हैं। इसको हम धमकी देंगे। क्या धमकी देंगे? बॉर्डर तू गायब हो जा, ये तो तू जानता है कि हम कौन हैं, गायब कर दिए बॉर्डर। ठीक है, तो चलिए जी। लेकिन एक चीज़ और, यहाँ तो लोकल कंप्यूटर पे हम टेस्टिंग कर रहे थे, राइट। तो जैसे यहाँ पे क्लिक करते थे, सेव पे क्लिक करते थे, थोड़ी देर में मैसेज आता था, ठीक है। लेकिन जब मैसेज आता था तो कुछ लोडर वोडर घूमता या लिखाता यहाँ प्लीज़ वेटिंग, तो मज़ा आ जाता। प्लीज़ वेट अगर लिखाता तो मज़ा आ जाता। तो मैं क्या करूँगा कि मैं लोडर न ला करके यहीं पे प्लीज़ वेट लिख देता हूँ, ठीक है। लोडर कैसे आएगा बता दूंगा कभी, आप कमेंट करके बोलना कि लोडर बताओ कैसे आएगा, तो हम वो बता देंगे आपको, ठीक है। चलिए जी, तो आता हूँ अब नीचे कि ठीक है, नीचे आके मैं क्या करूँगा, इसके पहले आऊँगा। जब हमने रिक्वेस्ट किया सर्वर पे, ठीक है, जैसे ही रिक्वेस्ट सर्वर पे गया तब से लेकर के रिस्पॉन्स डन का जब तक कंसोल में नहीं आ जाता तब तक हम क्या मैसेज देंगे, प्लीज़ वेट। तो इसके लिए इवेंट है एक नहीं दो है, एक कंप्लीट का इवेंट है, एक बिफोर सेंड है, सेंड बिफोर है। मैं कंप्लीट अभी नहीं करता हूँ यूज, हम अभी सेंड बिफोर का यूज करता हूँ, बिफोर, ठीक है। सेंड बिफोर हमने कर लिया, ठीक है। यहाँ पे कॉमा दे देंगे, console.log में क्या लिख देंगे जी, वेटिंग, ठीक है, please wait dot dot dot, ठीक है, ऐसे दे देंगे। बिफोर का स्पेलिंग हमको गलत लग रहा है, क्या करें, इतना तगड़ा अंग्रेजी जो हमारा है। ये क्या बोल रहा है, model function is not defined. ये दिमाग खराब कर रहा था हमारा अभी। कुछ डेटा डाल देते हैं, ठीक है, किए एंटर, सेव बटन पे सेंड बिफोर, कोई बात नहीं, हम गूगल करके मैं देख लेंगे, ठीक है। इवेंट jQuery में इवेंट पूरा ये दिया हुआ है, ठीक है।
बंदा फोन करने लगा, कोई रुक जाइए थोड़ा। तो यहाँ पे सेंड बिफोर नहीं था, बिफोर सेंड इवेंट था, ठीक है। अब जो है सेव करूँगा, अब जो है मैं डेटाबेस में डेटा इंसर्ट करूँगा तो क्या होगा, इंसर्ट हो जाएगा और यहाँ पे डन का मैसेज भी आ जाएगा। कंट्रोल you दबाता हूँ मैं एक बार, आ गया यहाँ, यहाँ पे आया, कुछ टाइप किए, एंटर मारा, प्लीज़ वेट पहले आया, फिर डन बाद में आया, ठीक है। एक सेकेंड, हेलो हेलो, क्या करें, जीवन में थोड़ा व्यस्तता चल रहा है तो इसी के कारण फोन फान आ जा रहे हैं, कोई बात नहीं। चलिए तो हम क्या करेंगे कि मैंने क्या दे रखा है, दिक्कत ये है ना कि लोग फ़ोन करके भी कुछ लोग डाउट पूछ लेते हैं, तो क्या करें, अब डाउट क्लियर करना पड़ जाता है। ये टेक्स्ट डेंजर को ना मैं गायब कर दूंगा इसको, इसका हमको नहीं है ज़रूरत। ये जो ये अंदर टेक्स्ट लिखा है ये भी हमको ना चाहिए, नहीं चाहिए हमको ये भी, हम ये सब डायनामिक लाएंगे, ठीक है। ये देखिए अब यहाँ पे कुछ नहीं आ रहा है, ये सब डायनामिक लाएंगे हम, नहीं चाहिए यहाँ से, ठीक है। तो आएंगे नीचे, आऊँगा मैं यहाँ सबसे पहले, ठीक है, डॉलर डॉट मैसेज, ठीक है, फिर इसमें डॉट HTML करेंगे और यहाँ पे क्या लिख देंगे, यही मैसेज को हम यहाँ पे दे देंगे ऐसे, ठीक है, ऐसे दे देंगे। फिर इसी को मैं कॉपी करूँगा, रिक्वेस्ट गया सर्वर पे, ठीक है, तो सर्वर पे गया, जस्ट सर्वर पे जैसे ही मैं क्लिक करा डन बटन पे तब आएगा प्लीज़ वेटिंग, और जब तक इसमें डन का मैसेज नहीं आ जाता, थोड़ा सा और टाइम देना भाई। चलिए अब की वाला कम्युनिकेशन शॉर्ट रहा। तो अब मैं क्या करूँगा, इफ यहाँ पे मैं चेक करूँगा res dot trim करूँगा, वाइट स्पेस वगैरह कुछ हो तो गायब हो जाए, और इक्वल इक्वल टू यहाँ पे लिख दूंगा do यानी डन। अगर ये डन है तो क्या करो, कर दो ऐसा, ठीक है, प्लीज वेट को कर दो क्या, सक्सेस, ठीक है, इसको कर दो सक्सेस, ठीक है। और फिर सक्सेस करे से पहले क्या करो, ऐड क्लास, ये मेथड है jQuery का, इसमें पास क्या, कौन सा क्लास हम पास कर देंगे, टेक्स्ट हाइफन प्राइमरी पास कर दूं क्या, प्राइमरी टेक्स्ट कर दो, प्राइमरी पास, ठीक है। सक्सेस का मैसेज आने के बाद सेट TIME time out, हमेशा सक्सेसफुल हमको थोड़े ना दिखाना है इसमें, हमको हमेशा सक्सेसफुल इसमें नहीं दिखाना है। तब कब तक दिखाना है, 2-3 सेकेंड तक सेट, तो इसीलिए मैं मेथड कॉल करूंगा सेट टाइम आउट, इसमें कॉल बैक मेथड एक ठो बना दूंगा। मैं ओल्ड जावा स्क्रिप्ट का इस्तेमाल कर रहा हूँ, NCTION ऐसे ऐसे कॉमा ऐसे, तो यहाँ पे दे देता हूँ 3, 3 नहीं 3000 सेकेंड हम दे देते हैं इसमें। और जैसे ही यहाँ पे आया तो हम क्या करेंगे, कॉपी करके पेस्ट कर देंगे यहाँ, ठीक है। और जो ऐड क्लास था इसको कर देंगे रिमूव क्लास, ठीक है। और यहाँ पे सक्सेस की जगह पे क्या कर देंगे, ब्लैंक, ठीक है, ये ब्लैंक कर देंगे 3 सेकंड बाद, ठीक है। लेकिन आप ध्यान दिए होंगे कि फॉर्म पे मैं सबमिट बटन दबाता था, ठीक है, सेव हो जाता था, ठीक है। यहाँ पे मैं आता था, सबमिट बटन यहाँ पे दबाता था और डेटा सेव हो जाता था। लेकिन इन फॉर्म पे जो है क्या होता था, डेटा रह जाता था, ख़त्म नहीं होता था, ठीक है। तो इस डेटा को ख़त्म भी तो करना होगा हमको, तो ख़त्म करने के लिए हम क्या करेंगे, 3 सेकंड बाद हम ये भी ख़त्म कर देंगे, जेड, तो dollar dot form dot trigger कर देंगे, रीसेट कर दो भाई सब कुछ, ये काम कर देंगे, ठीक है। ये काम कब हमें करना है, ये डन हो जाएगा तो करना है, लेकिन डन नहीं हुआ, फेल्ड हो गया तब क्या करना है, फेल्ड हो गया तब वो भी यह कंडीशन करना है। आप मन में सोच रहे होंगे कि भाई साहब जरा कृपा करके बता दीजिए कि एरर वाला कब काम आएगा, फेल्ड हुआ माने एरर हुआ तो एरर वाला ना चलना चाहिए। तो ये सर्वर, ये एरर जब ब्राउजर को पता चलेगा कि एरर है तब ये वाला इवेंट ट्रिगर होता है, ठीक है। अभी तो फेल्ड आता है फिर भी सर्वर जो है स्टेटस कोड वगैरह का लोचा है, मैं बताऊंगा आपको, ठीक है। अब यहाँ पे आ जाएगा मान लीजिए फेल्ड, फेल्ड कैसे हम लिखे हैं, स्पेलिंग क्या है इसका फेल्ड का, ये देखिए फेल्ड का स्पेलिंग ऐसे लिखे हैं हम, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, Servlet कहाँ गया, इंडेक्स कहाँ गया, ये है, ठीक है। ये देखिए फेल्ड हो जाएगा तो क्या कर दो, टेक्स्ट में ऐड कर दो DANGER danger, ठीक है।
FAILD failed PLEASE please try again. एक मिनट रुकिएगा, चार्ज में लगा लूँ अपना लैपटॉप, नहीं तो हमारा बंद हो जाएगा सिस्टम। ठीक है, तो ये हो जाना चाहिए। टेक्स्ट में रिमूव, टेक्स्ट को प्राइमरी टेक्स्ट तो अभी है नहीं कि रिमूव करेगा, तो अभी क्या कर देगा, ये कर देगा। ठीक है, रिमूव कर देगा ए क्लास और ट्रिगर फिर से कर देगा रीसेट। अब की बार रीसेट ट्रिगर कर देगा तो नहीं, अब की बार ट्रिगर मत करे रीसेट, नहीं चाहता मैं कि रीसेट हो। ठीक है, ये हो जाएगा। तो अब क्या करें, अब टाइम आ गया है कि हम टेस्ट करें अपने प्रोग्राम को। चलिए जी, ऐसे कर लेंगे, फिर ऐसे @ ऐसे। ठीक है, सेव बटन पे मैंने क्लिक करा, प्लीज़ वेट यहाँ पे आया था, तुरंत गायब भी हो गया। और ये बोल रहा है trigger is not a function. एकरा के हम अभी बताते हैं। ट्रिगर कहाँ गया यार, trigger JQuery jQuery function, ये ट्रिगर फंक्शन है, लेकिन हमने क्या कर रखा है, यहाँ पे जी को नहीं लगाया है, एक और जी लगेगा यहाँ पे। ठीक है, तो आप भी ऐसे ही गूगल वगैरह कर लिया करो, क्या दिक्कत है। ठीक है, ईमेल डाल दिया, ए डाल दिया, ऐसे @ ऐसे। ठीक है, सेव, प्लीज वेट आया, सेव सक्सेस भी आ गया। 3 सेकंड के बाद ट्रिगर वाला फंक्शन कॉल कर दिया तो यह सब गायब हो गया, सेव हो गया। लेकिन 3 सेकंड के बाद ये फॉर्मवा भी गायब हो जाना चाहिए ना, नहीं होना चाहिए? गायब कर दें फॉर्म, क्या कहते हैं आप लोग? ये बात भी आप लोग कमेंट करके बताइएगा कि फॉर्म गायब करना है कि नहीं करना है। ठीक है, आप कह देंगे कि गायब कर दो तो हम गायब कर देंगे, और नहीं कहेंगे कि गायब मत करो तो नहीं करेंगे गायब, आपके मर्जी के ऊपर रहेगा। ऐसे भी यहाँ क्लिक करने पे गायब हो जाता है। ठीक है, फिर से क्लिक कर दिए तो आ गया। ठीक है, तो ये दूसरा पार्ट है। 14 मिनट ही फिर से हो गया। हम सोचते हैं कि टाइम ज़्यादा ना ले, लेकिन हो जाता है, क्या करें। चलिए, डिस्प्ले कैसे डेटा होगा उसको भी हम अब अगला पार्ट में करेंगे। ठीक है, खैर कोई बात नहीं, बहुत ज़्यादा समय लग रहा है पर सीख जाएंगे। मैं चाहता हूँ कि दूसरा वीडियो आपको देखने का ज़रूरत ही ना पड़े, एक वीडियो ये playlist अगर आपने देखा तो। चलिए ठीक है।